मदद करना अच्छी बात है, लेकिन वहाँ जहाँ सच में ज़रूरत हो, तभी आपके एफर्ट्स की कद्र होगी। जैसे सूरज की रोशनी में अगर हम दीपक जलाएं तो सूरज की रोशनी में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन दीपक अपना अस्तित्व ज़रूर खो देगा। इसलिए अपना अस्तित्व बचाए रखने के लिए किस पर और कितनी एनर्जी खर्च करनी है, ये डिसीजन सोच समझ कर लीजिए। हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? Welcome back to the channel live life easy. आवाज़ से पता लग गया होगा कि गला ख़राब है, तबीयत ठीक नहीं है, इसी वजह से व्लॉग छुट्टी होने के बाद भी डिस्टर्ब हो रहे थे। अभी भी होंगे क्योंकि अभी ठीक नहीं है। अब आज के व्लॉग की शुरुआत हो रही है। ये mealplanner मैंने मंगाया था। एक्चुअली मैं बहुत दिनों से सोच रही थी, लेकिन डिसाइड नहीं कर पा रही थी कि कौन सा और कैसा मंगाऊँ। मैं कंफ्यूज थी प्रिंटेड और प्लेन के बीच में। तो प्रिंटेड जो है, जिनमें ऑलरेडी बॉक्सेस वगैरह बने हुए हैं, हेडिंग्स बनी हुई हैं, वो लगभग आपको पाँच सौ रुपये के मिल जाएंगे और ये लगभग आपको साढ़े तीन सौ तक का मिल जाएगा। अब ये फ्रिज पे चिपकने का है, तो मैंने फिर सोच समझ के प्लेन को ऑप्ट किया। क्यों? अब ये प्लेन है ना, तो इसको आप mealplanner के अलावा अगर आपको टू do list बनानी है, कोई नोट लगाना है, कुछ भी है, तो ये वर्सेटाइल सा है। और अगर आपका जो खाने वाले डिब्बे बने हुए हैं उस तरीके का होगा तो वो केवल इसी मतलब का रहेगा, इसलिए फिर मैंने प्लेन मंगाया। पीछे से जो ब्लैक है वो पूरा मैग्नेटिक है, तो ये मेटल की चीज़ पर चिपक जाएगा। इसके साथ ये एक ब्लैक पेन आया है और इसमें आपको मिल जाएंगे ऑप्शंस, दो पेन वाले, डस्टर भी साथ में है। बाकी ये वाला जो है ये ड्राई इरेज वाला है, तो इससे अगर आप कुछ भी लिखते हैं जो इसके साथ पेन आया है वो सिंपल आप हाथ से या सूखे कपड़े से भी ऐसे साफ़ करोगे एकदम मिट जाएगा। और जिससे मैंने ये मील प्लान लिखा है ये ओरिजिनल, ओरिजिनल कह रही हूँ, जो नॉर्मल मार्कर होते हैं मोटे वाले उनसे लिखा है, तो ये साफ़ होगा गीले कपड़े से। तो आप लिख सकते हो इस पेन के बाद भी, ऐसा नहीं है कि ये पेन ख़त्म हो गया तो आप लिख नहीं पाओगे या फिर इसे ढूंढते ही रहोगे। मिल जाए ठीक है, नहीं मिले आप नॉर्मल पेन से इस पर लिख लो। बस ये सूखे हाथ से साफ़ हो जा रहा है, वो गीले कपड़े से साफ़ होगा, साफ़ हो जाएगा। जो इसमें निगेटिव रिव्यू थे जितने भी, वो सिर्फ इसी बात को लेके थे कि जब पेन से लिख रहे हैं ना उसके बाद फिर वो साफ़ नहीं हो रहा, तो वो गंदा हो जाता है, तो अच्छा नहीं लग रहा देखने में। तो ये इशू इसके साथ नहीं होगा। और अब मैंने जो है स्केच से, ब्लैक कलर के नॉर्मल स्केच पेन से इसमें बॉक्सेस बना लिए हैं। तो ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर और स्नैक्स, चार बॉक्स बनाए हैं और हफ्ते के सातों दिन जो है वो इसमें लिख देंगे। और साइड में एक कॉलम जो है वो ग्रोसरी के लिए मैंने छोड़ दिया कि जो सामान आना होगा। अब इस पर कोई कोई कलर तो बिल्कुल प्रॉपर चल रहा था, जैसे ब्लैक और डार्क मजेंटा और डार्क ब्लू, ये तीन कलर चल रहे थे। बाकी कलर जो है वो अजीब से बार बार वैनिश होते जा रहे थे, तो फिर मैंने डार्क कलर से जो है वो लिख दिया। अब पहली बार कर रही हूँ इस पर, तो मुझे भी थोड़ा सा ट्राई एंड टेस्ट वाली बात है। अब समझ में आ गया कौन सा कलर जो है वो इस पर परफेक्ट जा रहा है। अब इसमें से ये बनने के बाद ज़रूरी नहीं है कि आप पूरे हफ्ते की मील प्लानिंग कर ही लें। जैसे बच्चों का जो फेवरेट टॉपिक है वो स्नैक्स है शाम के, तो वो आराध्या ने फटाफट सातों दिन के बना दिए थे, तो स्नैक्स तो मैंने नोट कर लिए। जो ग्रोसरी अभी इस टाइम पे ख़त्म हुई हुई है वो लिख दी, और आज तक का जो है वो फाइनल है। कल रात का डिनर फाइनल है, अरबी की सब्ज़ी बनेगी। अब जो जो फिक्स होता जाएगा वो लिखते जाऊंगी। इसमें आप ये कर सकते हो कि पूरे हफ्ते का ना भी हो, एटलीस्ट अगले दिन की मील प्लानिंग आप इसमें लिख सकते हो। इसका buying link जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, साथ में किचन के और आइटम्स का भी उसी के साथ है। अब वेकेशन चल रही है तो आज रात को आया था पिज़्ज़ा भी। स्टार्टिंग के एक दो दिन है, चिल मोड में चल रहे हैं, कोई काम ढंग से शुरू नहीं किया है। पिज़्ज़ा के बाद ये दिन ख़त्म, अब चलते हैं अगली सुबह की तरफ। सुबह अभी उठना लेट हो रहा है, वॉक वगैरह भी शुरू नहीं की है। यूजुअली मैं समर वेकेशन में एक दो दिन रेस्ट या सेल्फ केयर कोई देती हूँ, लेकिन हुआ ये कि जिस दिन मैं लास्ट डे आई हूँ स्कूल, मतलब ऑफ करके पूरा, उस दिन ही मेरी तबीयत ख़राब हो गई। गला जो है वो मतलब इन्फेक्शन कह लो, कुछ हो कह लो, दर्द हो रहा है उसमें, और पानी जो है वो मैं गुनगुना सा पी रही हूँ और दवाइयाँ खा रही हूँ और सो रही हूँ लिटरली दो दिन। तो बस सर्वाइवल मोड जो एग्ज़ाम्स में होता है ना, उससे भी ज़्यादा सर्वाइवल पे चला गया है सब कुछ, कि मैं सिर्फ सो रही हूँ, सिर्फ खाना और बर्तन ये दो काम हो रहे हैं, कपड़े वगैरह भी कुछ नहीं धोए हैं। आज से ही सब शुरू करेंगे। लेकिन ये था कि चलो जो हो जाए उतना कर लेते हैं। तो अभी सुबह जो है वो पूजा पाठ करने से ब्लॉग शुरू कर रही हूँ मैं। हस्बैंड जो है मेरे अभी थोड़ी देर के लिए बाहर गए हैं, ऑफिस के लिए उन्हें जाना था आज थोड़ा सा सुबह, वो आएंगे इतने नाश्ता प्रिपेयर हो जाएगा। अभी वो बिना कुछ खाए पिए सुबह आधे घंटे के लिए उन्हें जाना था तो वो गए हैं। अब मैं पूजा करके तुलसा जी को जल दे के हाथ जोड़ के फिर नीचे जाऊंगी, पहले बच्चों को उठाऊंगी और उसके बाद फिर मैं किचन का काम शुरू करूंगी। लेकिन घर में रहें या बाहर, थोड़ा सा भगवान जी की तरफ अगर आप दे देते हैं पाँच दस मिनट तो आपके लिए ही अच्छा है। वही सूरज और दीपक वाली बात, उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता आप उनकी पूजा करें नहीं करें, लेकिन आपकी लाइफ में बहुत फ़र्क पड़ेगा अगर आप उनकी पूजा को किसी भी रूप में करते हैं और उसके लिए आप थोड़ा सा समय और अपनी एनर्जी निकाल लेते हैं। अब भगवान जी के दर्शन हो गए, मंदिर सजा दिया, जल चढ़ा दिया, सवा आठ बज रहे हैं। आलू मैं नहाने से पहले बॉईल करके रख के गई थी।
जब झाड़ू वगैरह फिर आ रही थी ना तभी। तो मॉर्निंग का मैंने ढंग से शूट ही नहीं किया है, क्योंकि अभी ना मतलब एडिटिंग और वो सब चीज़ें पॉसिबल ही नहीं हो पा रही। एक बार रिदम जिस चीज़ का टूट जाता है वो टूट ही जाता है, मैं हमेशा यही कहती हूँ। इसीलिए कोई भी चीज़ ऑन the go दो बार मिस नहीं करनी चाहिए। जो इस स्टोरी में बता रहे थे कि अगर कोई आपने रूटीन बनाया है और वो एक दिन आपका छूट गया तो मेक श्योर कीजिए कि वो दूसरे दिन ना छूटे। और अगर आपका दूसरे दिन भी मतलब लगातार दो दिन छूट जाता है ना, फिर वो पकड़ना मुश्किल हो जाता है। तो वो चीज़ हो रही है मेरी वीडियोस के साथ। कोशिश करती थी मैं पीछे कि अगर मैं ट्रिप पे भी जा रही हूँ या फिर मैं एग्ज़ाम भी बच्चों के चल रहे हैं या तबीयत भी ख़राब हो रही होती थी, फिर भी मैं ये करती थी कि हाँ मेरी वीडियो की टाइमिंग जो है वो मिस ना हो, और अगर एक आध कभी हो भी गई तो अगली तो कम से कम टाइम से जाए। उसमें रीज़न यही लॉजिक होता था कि अगर लगातार एक दो बार मिस हो जाती है ना तो फिर हैबिट पड़ जाती है और फिर रूटीन बनना हो जाता है मुश्किल। वो चीज़ मेरे साथ अब हो रही है, चाहते हुए भी मेरा रूटीन जो है वो वीडियोस का बन ही नहीं पा रहा। दूसरी चीज़, ये जो फ़ोन है वीवो का अभी जो ले रखा है जिससे मैं आजकल शूट कर रही हूँ, गर्मी इतनी पड़ रही है, गैस तो बाद में जलेगी, गैस जलने से पहले ही उसका टेम्परेचर हाई हो जाता है और वो शूट करना बंद कर देता है। ये दिक्कत हो रही है इसके साथ। तो मुझे जो है वो डेढ़ गुना एफर्ट ज़्यादा लगाने पड़ रहे हैं शूट करने के लिए, अगर मैं किचन का करती हूँ तो। अब यहाँ पर जो आलू मैंने कल हारे थे, या तो आलू पराठे की फरमाइश थी या फिर आलू ये वाले, और फिर साथ में मैंने कढ़ाई रखी हुई थी तो पूड़ी का सोचा फिर। तो यहाँ आलू जो हैं वो हल्दी और सारे मसाले डाल के जीरा और हरी मिर्च तेल में डाला था, ये सब भून के, और फिर मैंने धनिया थी नहीं आज तो मैंने डाली कसूरी मेथी। ये अच्छी सी सब्जी सुबह नाश्ते की, जैसे aaloo poori खाते हैं ना कहीं जाते हैं, ये वो वाला नाश्ता आज हमारा हो रहा है। सब्ज़ी अब वहाँ पर मिक्स हो गई है तो धीरे धीरे आलू को करारा होने के लिए छोड़ दूँगी। अभी गैस बंद नहीं करी है, धीमी जल रही है। और इतने जो आटा गूँथा था इसमें थोड़ा सा एक दो हाथ और मार दिए तो ये बिल्कुल बढ़िया से हो जाता है। आटे को थोड़ा सा रेस्ट करने को मिल जाए तो आपकी रोटी या पूड़ी की जो क्वालिटी है वो अच्छी हो जाती है। गूँथना हमें ही है तो दस मिनट पहले गूँथ के रख लीजिए तो अच्छी बन जाएंगी रोटी, और तुरंत गूँथ के तुरंत बनाने में थोड़ी सी नहीं आता वो स्वाद। अब यहाँ पर दूसरे बर्नर पे मैंने तेल चढ़ा दिया है, वो इतने गर्म होगा, इतने तीसरे बर्नर पे मैं चढ़ा रही हूँ चाय। तो इसमें सारी चीज़ें चीनी, पत्ती, इलायची और अदरक डाल के फिर मैं इसे धीमा करके पकने रख दूँगी। अब मेरे हस्बैंड जो हैं इस टाइम पे वापस आ चुके हैं, तो इतने तीनों चीज़ें जो हैं वो रेडी होंगी। सब्ज़ी भी पक रही है, करारी हो रही है, पूड़ियों का तेल गरम हो रहा है, इतने चाय भी बन जाएगी, तो तीनों चीज़ रेडी हो जाएंगी। और पूड़ी सब्ज़ी है तो थोड़ी सी जो है पुनीत भैया के यहाँ भिजवा देंगे। नाश्ते का कभी-कभी अच्छी लगती है खाली पूड़ी और आलू की सब्ज़ी।
अब इसके बाद मैंने फिर पूड़ियाँ जो है सेकनी शुरू कर दी। अब यहाँ नाश्ता निपटाने के बाद फिर अगर दोपहर में कोई ऐसा आइटम बनाना है जो थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग है, राजमा वगैरह बनाना है या कुछ है, तो आपका तरीका ये होना चाहिए कि उसकी भी तैयारी और छौंका छांकी आप इसी टाइम पे कर लो। चावल का फिर कुकर सेट करके रख दो। कोई पूछ रहा था कि चावल का कैसे कुकर सेट करते हो, चावल जितने बनाने होते हैं उसको धो के कुकर में दो गुना पानी रख के फिर मैं घी एक चम्मच डाल के ढक्कन लगा के रख देती हूँ और जब खाने हो उससे पहले एक सीटी लगा लो, बिल्कुल खिले खिले चावल बनेंगे, बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं होगी। तो ऐसे करके आप करके रख दो तो आपका मतलब मेक श्योर करिए इतनी गर्मी है कि लंच का भी आपका एट्टी नाइन्टी परसेंट काम सुबह ही ख़त्म हो जाए। अब आज बननी है उड़द दाल की खिचड़ी, तो उसमें हमें कुछ ज़्यादा करना नहीं है, वो मैं दोपहर में ही देखूँगी। और अब मुझे इसके बाद करनी है डस्टिंग। तो डस्टिंग में थोड़ी अब मैं पूरे घर की ना ऊपर नीचे की एक साथ नहीं कर पाती, क्योंकि जॉब की वजह से मेरा रूटीन ऐसा बन ही नहीं पाता कि मैं पूरा घर एक बार में साफ़ करूँ। तो मैं ऑन द गो सेक्शन में बांटे हुए हैं घर, और सबसे पहली प्रायोरिटी पे जो रहती है वो लॉबी रहती है कि ये साफ़ हो जाए, कोई आए और फिर ये भी गंदी मिलती है तो बड़ी कहना चाहिए शर्मिंदगी महसूस होती है। अब मैं दो दिन सो ही रही थी ना तो ये खूब गंदी पड़ी हुई थी, और इस टाइम पे प्रियंका उसके हस्बैंड आए भी, तो मुझे मतलब लगा सही बताऊँ तो कि थोड़ी देर उठ जाती कर लेती। मैं हमेशा यही कहती हूँ ना वीडियो में कि आप अपना आलस लेके आप एक तरफ पड़ जाओगे कि भाड़ में जाए काम, हमें नहीं करना एंड ऑल दैट, लेकिन उस टाइम पे अगर कोई आ जाता है ना आपके घर, तब आपको अपने ऊपर बहुत गुस्सा आता है कि थोड़ा सा एफर्ट कर लेती, उठ जाती तो अच्छा रहता। वो चीज़ मेरे साथ एग्जैक्ट हुई। अब खैर मैंने अब ये साफ़ कर दिया है लॉबी, और अब मैं जा रही हूँ अंदर। अब अंदर आके वीडियो बंद करने से पहले मैंने सोचा कि थोड़ी सी बात कर लूँ, क्योंकि अभी ना मतलब नहीं बन पा रहा रूटीन, और जब मैं लिख रही हूँ टाइटल में कि morning routine and all that, तो कुछ रूटीन बन जाए तब मैं आपके साथ शेयर करूँ। तो आज मुझे लगा कि थोड़ा सा है सब कुछ दो एक दिन कर करा के कि मैं हाँ ये आपके साथ शेयर कर सकती हूँ। इसके अलावा बच्चों ने अपना टाइम टेबल खुद बना लिया है, और मतलब दोनों ने अलग-अलग पेपर पे बनाया है। इनफैक्ट वो चिपका हुआ है सामने जहाँ पर हम सिलेबस और डेट शीट लगाते थे, और उसमें से फिफ्टी सिक्सटी परसेंट जो है वो उनका फॉलो हो जा रहा है। अब यहाँ पर वही बात आ जाती है जो मैं टाइम टेबल को लेके हमेशा कहती हूँ, आपने टाइम टेबल में दस काम लिखे, अगर वो दस नहीं भी हो पाएंगे, दस में से छः ज़रूर हो जाएंगे, तो वो हमेशा उनसे ज़्यादा होते हैं जब आप बिना प्लानिंग के अपना दिन शुरू करते हो, तो आपके वो छः भी होना बहुत मुश्किल हो जाता है, है ना। तो बच्चों में ये चीज़ आ गई कि मम्मा अपना टाइम टेबल बनाती हैं या लिखती हैं तो हम भी लिखें। एग्ज़ाम ख़त्म भी नहीं हुए थे उससे पहले ही उन्होंने अपना टाइम टेबल बना लिया, तो पेस्ट करने की परमिशन मैंने दे दी कि सामने इसको चिपका के रखो अभी जब तक आपका मतलब रिदम में नहीं आ जाती सारी चीज़ें। अब रही बात घर के मेरे वाले रूटीन की, तो जैसे जैसे तबीयत ठीक होगी अभी शुरुआत है समर वेकेशन की, धीरे धीरे काम जो जो करूँगी आपके साथ शेयर करती जाऊँगी। कोशिश करूँगी पूरी कि वीडियो की रेगुलरिटी ना टूटे, लेकिन आप लोग भी प्रे कीजिएगा। बाकी सही बताऊं तो अभी मुझसे हो ही नहीं पा रही हैं चीज़ें जितनी मैं कर लिया करती थी। रीज़न ढंग से मुझे भी समझ में नहीं आ रहा, फिज़िकल है, मेंटल है, क्या है, लेकिन जल्दी ही मैं किसी ना किसी हल पे पहुंच जाऊंगी, इतना मुझे अपने ऊपर भरोसा है। और उसके बाद I am sure कि वापस सब चीज़ें पहले जैसी होंगी। फ़िलहाल ब्लॉग यहीं पर ख़त्म होता है। अच्छा लगा हो, किसी भी वजह से कोई बात पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाना। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, stay beautiful always.